गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स बेटा आज मैं आप लोगों को आपकी जो रुचिरा प्रथमो भाग है, इसका फ़र्स्ट चैप्टर पद परिचय अकारांत पुल्लिंग वाला, इसका अभ्यास कार्य करवा रही हूँ। फ़र्स्ट क्वेश्चन है इसमें उच्चारणम, फ़र्स्ट क्वेश्चन का क पार्ट, उच्चारणम कुरुत, यानी उच्चारण करना है इन शब्दों का तो ये उच्चारण आप स्वयं करेंगे, ठीक है। छात्रः, शिक्षकः, मयूरः, शुकः, बालकः, ये इसलिए दिए हैं ताकि आप अह जो है विसर्ग है उसको अच्छे से प्रोनाउंस कर सकें, ठीक है। गजः, मकरः, बिडालः, मूषकः, चालकः, घटः, दीपकः, अश्वः, चंद्रः, गायकः, ठीक है। मैंने एक बार पढ़ के बता दिया है, ऐसे ही घर में प्रैक्टिस करेंगे आप इसके उच्चारण करने की, ठीक है। सेकंड है, इसका ख पार्ट है, चित्राणि दृष्ट्वा पदानि उच्चार्यत, यानी चित्रों को देख करके आपको ये जो लिखे हुए हैं पद उनका उच्चारण करना है। तो आप अब उच्चारण ही नहीं करेंगे, उच्चारण करने के साथ साथ क्या करेंगे, इसका हिंदी मीनिंग भी इसके सामने लिखेंगे ताकि आपको हिंदी और संस्कृत दोनों ही अच्छे से आपको पता चले कि ये शब्द का हिंदी मीनिंग क्या निकलता है। जैसे सबसे पहले आपको चित्र दे रखा है और नीचे लिखा है कृषकः, ठीक है। तो कृषकः से क्या आपको समझ आ रहा है इस चित्र को देखते हुए, क्या मीनिंग निकलेगा इसका? किसान, ठीक है। तो इसके आगे डैश डालकर आप लिखेंगे किसान। फिर है दूसरा चित्र है, उसके नीचे लिखा है वृषभः, तो किसका चित्र बना है ये आपको दिखाई दे रहा है, समझ आया ना? बैल, तो वृषभ के आगे क्या लिखेंगे? बैल, ठीक है। आपको ये लर्न भी करने हैं शब्द फिर संस्कृत वाले। नेक्स्ट आपको चित्र दे रखा है और नीचे लिखा है भल्लूकः, तो कौन है ये? भालू, ठीक है। फिर है मंडूकः, तो इसका क्या लिखेंगे? मेंढक। मेंढक यानी म एक ही मात्रा, उसमें डॉट, फिर डक, ठीक है। फिर है कपोतः, तो कौन दिख रहा है आपको चित्र में? कबूतर दिखाई दे रहा है ना, तो इसका मीनिंग क्या लिखेंगे? कबूतर। फिर है पर्यंकः, ये आपको जो दिखाई दे रहा है ये ड नहीं है, ड और क ज़्यादातर आप लोग यही पढ़ते हो, ठीक है। ये ड नहीं है, ये अंग खाली है, ठीक है। तो इसको हम अंग पढ़ते हैं, नीचे वाला क पढ़ेंगे, पर्यंकः, ठीक है। इसका अर्थ क्या होगा? पलंग। फिर नेक्स्ट नीचे दे रखा है दूरभाषः, इसका अर्थ क्या होगा? दूरभाष या तो टेलीफोन, जो आपको इजी लगे वो लिख लेना। फिर पिक्चर दी है आपको और नीचे लिखा है काकह। कौन दिख रहा है पिक्चर में? कौवा। ठीक है तो मीनिंग लिखेंगे कौवा। और लास्ट है शौचिकः। ये आपने अपने चैप्टर में भी पढ़ा था। कौन है ये? दर्जी। ठीक है, अब सेकंड क्वेश्चन है। सेकंड क्वेश्चन में भी क पार्ट है। वर्ण संयोजनेन पद लिखत, पदम लिखत, यानी आपको अलग अलग दे रखे हैं वर्ण को विच्छेद करके। अब इनको संयोजन करना है मीन्स आपको मिला करके लिखना है। एक उदाहरण दिया है, च, अ, श, अ, क, अ, और आप देख रहे होंगे कि च, श और क के नीचे हलंत डली हैं और उनके जो स्वर हैं वो उनके साथ प्लस करके लिखे हुए हैं, ठीक है। यानी इसमें व्यंजन और स्वर दोनों अलग हैं और उनको मिला करके आपको एक शब्द बनाकर दिया है चषकः। वर्ण विच्छेद आपने फिफ्थ में भी पढ़े हुए हैं, फोर्थ में भी पढ़े हैं, है ना। तो अब आपको सेकंड दिया है, एक दिया है नए से, स नीचे हलंत प्लस औ प्लस च प्लस ई प्लस क प्लस अह। जितने भी व्यंजन वर्ण है सबके नीचे हलंत है और स्वर में कभी हलंत नहीं होती क्योंकि वो खुद पूरे होते हैं, पता ही है आपको। व्यंजन में जो है वो स्वर की सहायता लेनी होती है। क्या बन जाएगा इसका पूरा शब्द मिला के? स औ च ई क अ, क्या बन जाएगा? शौचिकः। ठीक है। फिर श उ, श प्लस उ प्लस न प्लस अ प्लस क प्लस औ, क्या बनेगा इसका? श उ न अ क औ। जब मिला देंगे व्यंजन और स्वर तो क्या बन जाएगा? शुन कौ। ठीक है, शु न कौ, यानी कि स्वर जो है वो हट जाएँगे और व्यंजन जो है उनके नीचे से हलंत हट जाएगी और स्वर उसके अंदर व्यंजन के साथ जुड़ जाएँगे। ठीक है, नेक्स्ट है ध प्लस आ प्लस व प्लस अ प्लस त प्लस अह, तो क्या बनेगा इसका? धावतः। समझ आ रहा है ना? नेक्स्ट व प्लस री प्लस द प्लस ध प्लस आह, तो क्या बना इसका? वृद्धाह। नेक्स्ट ग प्लस आ प्लस य प्लस अ प्लस न प्लस त प्लस ई, तो अब ये क्या बन जाएगा? गायंती। ठीक है, छोटी ई है, गायंती। इसका ख पाठ है पदानाम वर्ण विच्छेदनम दर्शयत प्रदर्शयत। आपको ऊपर उदाहरण दिया है।
तो इनको अलग अलग करना है। एक उदाहरण दिया है लघु। तो जब हम ल को अलग अलग करेंगे तो ल में कौन सा स्वर निकल रहा है? ल, अ निकल रहा है कि नहीं? तो ल ल के नीचे हलंत प्लस अ, फिर घु तो घु में कौन सा स्वर निकल रहा है? उ, घु, है ना? तो घ प्लस उ और विसर्गे उसके पीछे, लघु। समझ आ गया? दिखाई दे रहा है? तो आपको नीचे जैसे इन्होंने ल प्लस अ के नीचे ल, फिर घ प्लस उ के नीचे उ लिखा, घु लिखा है, वो लिखने की ज़रूरत नहीं है। आप सीधे ऐसे ही प्लस प्लस लिखेंगे, बाकी आगे शब्द लिखा ही है, ठीक है? सबसे पहला है सीव्यति। तो स में कौन सी मात्रा निकल रही है? सी, बड़ी ई निकल रही है तो आप क्या लिखेंगे? स स के नीचे हलंत प्लस ई, बड़ी ई लिखेंगे, न कि लगाएँगे, ठीक है? पूरे बड़ी ई स्वर लिखेंगे। फिर व नीचे हलंत, फिर य। अब व के बाद अ नहीं आया, क्यों नहीं आया? क्योंकि वह ऑलरेडी आधा ही है, ठीक है? तो उसके बाद अ नहीं आएगा, स्वर नहीं आएगा, क्योंकि वो आधा है। व के नीचे हलंत प्लस य य के बाद प्लस अ प्लस त नीचे हलंत और फिर प्लस ई, छोटी ई, ठीक है? समझ आ गया होगा। अब बाकी के आप ये वाले जो हैं बचे हुए, वर्णाः, कुक्कुरौ, मयूराः, बालकः, समझ आया कैसे करने हैं अभी? वर्णाः, इसमें कैसे करेंगे? व नीचे हलंत प्लस अ प्लस न प्लस नीचे हलंत, फिर से नहीं पहले र आएगा क्योंकि पहले वर्णा र पहले आएगा, ठीक है? व, फिर से बता रही हूँ मैं, व नीचे हलंत प्लस अ प्लस र, र के नीचे हलंत प्लस ण, इसमें र के बाद अ नहीं आएगा क्योंकि र भी आधा है, ठीक है? प्लस आ और पीछे विसर्ग है, यानी क्या बन जाएगा फिर वो आह, ठीक है? नेक्स्ट कुक्कुरऊ, अब आपको समझ आ गया होगा, जब आधा अक्षर होगा तो उसके बाद में अ नहीं आएगा। कुक्कुरऊ में भी सेम ऐसे ही है, क नीचे हलंत प्लस उ प्लस क हलंत, फिर प्लस क हलंत, फिर प्लस उ, फिर प्लस र हलंत नीचे, फिर प्लस औ, कुक्कुरऊ।
इसी तरह से मयूराह और बालकः, ये दो आप खुद करेंगे ताकि मुझे भी पता चले आपको समझ आया है कि नहीं, ठीक है? नेक्स्ट है थर्ड नंबर, उदाहरणम दृष्ट्वा रिक्त स्थानानि पूरयत। उदाहरण देखकर आपको रिक्त स्थान भरने हैं। सबसे पहला आपको एक दे दिया है चषकः, चषकौ, चषकाः। मैंने आप लोगों को प्रथमा विभक्ति कराई है ना अकारांत पुल्लिंग की अलग अलग शब्दों की, तो यही उदाहरण यहाँ आपको दिए हैं ताकि आपकी प्रैक्टिस और अच्छे से हो जाए। इसमें एक वचनम चषकः, द्विवचनम चषकौ और बहुवचनम चषकाः। अब एक वचनम इसमें रिक्त स्थान छोड़ दिया है, द्विवचनम दिया है बलि वरदौ और बहुवचनम फिर आपको भरना है, तो ऊपर वाला देखकर ही भरना है, तो क्या बन जाएगा? बलि वरदौ का एक वचनम क्या बनेगा? बलि वरदः और बहुवचनम में बलि वरदाह। नेक्स्ट है शुनकः दे रखा है, तो द्विवचनम में क्या बनेगा? शुनकौ और बहुवचनम में शुनकाह, ठीक है। नेक्स्ट है बहुवचन का शब्द दिया हुआ है मृगाह, तो एक वचनम में क्या बनेगा? मृगः, द्विवचनम में मृगौ। नेक्स्ट शौचिकौ दे रखा है, एक वचनम में क्या आएगा? शौचिकः और बहुवचनम में क्या आएगा? शौचिकाः। लास्ट है मयूरः दे रखा है, द्विवचनम में क्या आएगा इसका? मयूरौ और बहुवचनम में मयूराः। अब फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, चित्राणि दृष्ट्वा संस्कृत पदानि लिखत, यानी चित्रों को देख करके आपको संस्कृत पद इनके लिखने हैं। तो सबसे पहले क्या दे रखा है चित्र आपको? हाथी दे रखा है ना, तो हाथी को क्या बोलते हैं? हिंदी में भी उसके पर्यायवाची शब्द में आता है गज, हस्ती, है ना। तो अब हम यहाँ पर सिर्फ अकारांत पुल्लिंग कर रहे हैं, इसलिए हम यहाँ पे लिखेंगे गज का गजह, विसर्गे डाल दी तो वो संस्कृत शब्द बन गया गजह, ठीक है। फिर आपको पिक्चर में दे रखा है कौआ, तो अभी आपने देखा था कौए की संस्कृत आपको देकर बोला था उच्चारण करने के लिए, क्या था? काकः। नेक्स्ट आपको पिक्चर दी है ना चंद्रमा की, तो क्या बोलते हैं हम चंद्रमा को? और चंद्र कहते हैं कि नहीं, तो उसमें विसर्गे आ जाएंगी चंद्रः, ठीक है। नेक्स्ट ताला दे रखा है, तो इसको संस्कृत में भी तालह, ठीक है, आ की मात्रा हटाएंगे, विसर्ग डालेंगे तालह। नेक्स्ट भालू की पिक्चर दे रखी है, अभी आपने पढ़ा था, क्या वो लिखेंगे इसको? भल्लूकः।
फिर कौन दे रखा है? बिल्ली, है ना? इसको क्या बोलेंगे? बिडालह। ये आपने अभी उच्चारण करो में पढ़ा था, बिडालह, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, चित्रम दृष्ट्वा उत्तरम लिखत। चित्रों को देख करके उनकी सहायता से जो प्रश्न पूछा है उनका उत्तर देना है। एक आपको उदाहरण दिया है, बालकः किम करोति, अर्थात लड़का क्या करता है। तो पिक्चर में क्या दे, दे रखा है? पढ़ रहा है ना, तो आंसर है बालकः पठति, ठीक है। अब सेकंड क्वेश्चन पूछा है, अश्वौ किम कुरुतः। अब देखो विभक्ति भी इसमें जो प्रथमा वाली है, लेकिन फर्स्ट वाले जो सेंटेंस है वो कैसा है? एक वचनम का, ठीक है। और दूसरा आप जो क्वेश्चन दिया है वो कौन सा है? द्विवचनम का। पहले था बालकः, अब है अश्वौ। पहले था पठति और अब करोति और अब है कुरुतः। तो क्या कर रहे हैं? अश्वौ माने अब एक आपको पता चला, अश्वौ माने दो घोड़े, क्या कर रहे हैं वो? दौड़ रहे हैं, है ना। तो दौड़ने की क्या संस्कृत है? धावतः। तो यहाँ पर आंसर आएगा अश्वौ धावतः। नेक्स्ट है कुक्कुराह किम कुर्वन्ति। अंति आ गया तो पता चला ना, और कुक्कुराह पता चला ना, बहुवचन का सेंटेंस है, तो इसका आंसर क्या आएगा? कुक्कुराह क्या कर रहे हैं? भौंक रहे हैं ना, तो आंसर क्या आएगा? आपने चैप्टर में भी पढ़ा था, बुक्कंती, ठीक है, कुक्कुराह बुक्कंती। नेक्स्ट है छात्रौ किम कुरुतः। तो क्या कर रहे हैं छात्र? यूनिफॉर्म में जब होंगे तो छात्र, और जब यूनिफॉर्म में नहीं होंगे तो आप क्या करेंगे? तब आप बालकः बोलेंगे, ठीक है। अब उन्होंने यूनिफॉर्म लगाई है इसलिए वो छात्र हैं। छात्रौ किम कुरुतः, दोनों विद्यार्थी क्या कर रहे हैं? तो छात्रौ सावधान खड़े हुए हैं, इसका मतलब वो कुछ ना कुछ गा रहे हैं, या तो नेशनल एंथम ही गा रहे होंगे, है ना, एकदम सावधान है, तो हम यहाँ बोलेंगे छात्रौ गायतः, ठीक है। फिर कृषकः किम करोति, क्या कर रहा है किसान? कृषकः मीन्स किसान, अभी बताया था, तो इसका आंसर होगा कृषकः कर्षति। कर्षति माने जोतना, जोत रहा है ना वो, तो आप चाहें तो क्षेत्रम कर्षति या तो सीधे ही लिख सकते हैं कृषकः कर्षति या तो क्षेत्रम कर्षति, किसान खेत को जोत रहा है, ठीक है। क्षेत्र आप जानते हैं ना, क्षेत्र कैसे लिखते हैं, वैसे ही उसमें बस म लगा देना, क्षेत्रम और कर्षति क, फिर षटकोण वाला श, श के ऊपर र और ती, कर्षति, ठीक है। नेक्स्ट गजौ किम कुरुतः, तो क्या कर रहे हैं? हाथी क्या करते हुए दिख रहे हैं? चलते हुए दिख रहे हैं ना? दौड़ रहे हैं। तो गजऊ धावतः, और या तो लिख सकते हो गजऊ चलतः, वो भी ठीक होगा, चलतः भी और या तो धावतः भी, ठीक है? नेक्स्ट है पदानी संयोज्य वाक्यानि रचयत, यानी पदों को जोड़ना है। आपको दो अलग अलग पद दिए हैं, जोड़ करके वाक्य बनाना है उसका। पहला है गजाह, फिर सिंहौ, गायकः, बालकौ, मयूराः। अब दूसरी साइड साइड जो है इनके आपको क्रियापद दे रखे हैं, ठीक है? तो आपको ये जोड़ने हैं मतलब कैसे, इनमें लाइनिंग नहीं डालनी है, डैश डाल के इनके सामने जस्ट लिखोगे गजाह, उसके आगे डैश डाल दोगे और फिर बीच में जो आपको स्पेस दे रखा है ना वहाँ शब्द लिखोगे ताकि आपका पूरा सेंटेंस बनकर रेडी हो जाए। फर्स्ट है गजाह, तो क्या आना चाहिए गजाह के साथ? बहुवचन का शब्द है और यहाँ पर बहुवचन के दो दे रखे हैं, नृत्यंती और चलंती। तो हाथी नाच सकते हैं क्या? नहीं ना, वो क्या कर रहे हैं? चल रहे हैं। तो क्या होगा? गजाह चलंती, ठीक है। फिर है सिंहऊ, तो गजाह के आगे डैश डाल के क्या लिखेंगे? चलंती, बीच में जो स्पेस है आपको सेंटर में, सिंहऊ के सामने डैश डालेंगे और वहां क्या लिखेंगे? क्या करते हैं शेर? गर्जतः, गरजते हैं ना। फिर है गायकः, गायकः के सामने क्या लिखेंगे डैश डाल के? गायती। फिर है बालकऊ, तो बालकऊ द्विवचनम का है तो क्या करते हैं वो? पठतः। लास्ट है मयूराह, तो उनके साथ क्या आएगा? नृत्यंती। नेक्स्ट है सेवंथ नंबर क्वेश्चन, मंजूषातः पदम चित्वा रिक्त स्थानानि पूरयत। रिक्त स्थान भरने हैं आपको ये। अब इसमें ये आपके लिए होमवर्क है, ठीक है, ताकि आपको भी पता चलेगा और मुझे भी पता चलेगा कितना आपने समझा, और आप लिखेंगे तो आपको भी पता चलेगा आपको कितना समझ आया, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन के साथ कैसे क्रिया लगानी है, ठीक है। नेक्स्ट है एट्थ नंबर, सह तौ ते इत्येतेभ्यः उचितम सर्वनाम पदम चित्वा रिक्त स्थानानि पूरयत। ये मैं बताती हूँ। इसमें क्या है, आपको सेंटेंस दे रखा है, उसमें जो संज्ञा शब्द है उसकी जगह आपको सर्वनाम पद का प्रयोग करना है। और ये सर्वनाम जो है मैंने आपको टेबल में बताए थे, पट धातु के साथ में बताए थे ना नीचे सर्वनाम का प्रयोग, वही यहाँ पर है। अश्वः धावती एक उदाहरण दिया है, तो अश्वः की जगह आ गया है सह धावती, यानी अश्वः माने घोड़ा दौड़ता है और सह माने वह दौड़ता है, ठीक है। तो अब है गजाह चलंती, तो गजाह कौन सा वचन है ये? बहुवचन है ना, तो इसके लिए क्या आएगा? ते, ते चलंती। फिर है छात्रौ पठतः, तो छात्रौ की जगह क्या आ जाएगा? तौ, तौ पठतः। फिर है वानराह क्रीडंती, तो वानराह की जगह क्या आएगा? ते, ठीक है, ते क्रीडंती। अभी सारे पुल्लिंग के ही चलेंगे।
मैंने आपको पुल्लिंग के साथ साथ स्त्रीलिंग भी सिखाए, लेकिन अभी स्त्रीलिंग तो आपको आया नहीं है चैप्टर, इसलिए आपसे पुल्लिंग के ही करेंगे, ठीक है? फिर है गायकः गायति तो गायकः की जगह क्या आएगा? सह। और लास्ट है मयूराह नृत्यंती तो मयूराह की जगह क्या आ जाएगा? ते ते नृत्यंती, ठीक है?